गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग ने लास्ट टाइम आपकी एक्सरसाइज के बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस की थी, हम उनको रिवाइज़ करेंगे एंड उसके आगे आज बहुत ही जल्दी से आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे एंड आपका इसी के साथ कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। First is fill in the blanks. Fill in the blanks में देखिए, name is memory location where data is saved and stored. यहाँ पे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था वेरिएबल नेम होता है जिसमें आपका जो आपका मेमोरी लोकेशन करता है एंड जहाँ पे आपका डेटा सेव होता है एंड स्टोर होता है। फिर second is collection of files that makes an application is known as programs. क्या कहते हैं? प्रोग्राम्स। फिर third is Visual Basic has a similar statement as Q Basic and Basic. जो विजुअल बेसिक है आपके उसमें सेम स्टेटमेंट्स होते हैं, सिमिलर स्टेटमेंट्स होते हैं जैसे आपके क्यू बेसिक एंड बेसिक में होते थे। अब देखिए फोर्थ में statement is used when many conditions are present. If then else statement is used when many conditions are present. इसके लिए आपको स्टूडेंट्स आप अपनी बुक एक बार ओपन करके देख लीजिएगा कि यही स्टेटमेंट है या फिर कोई और भी था। फिर है click of a button is called checking. फिर नेक्स्ट इज देखिए, if you want to add radio button to a form you need to use check box control. जी हाँ स्टूडेंट्स, अगर आपको रेडियो बटन यूज़ करना है तो आपको चेक बॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन आप radio button control and check box control जो होते हैं वो दोनों डिफरेंट होते हैं। अगर आप रेडियो बटन कंट्रोल लेंगे तो आपको जितने भी ऑप्शंस दिए होंगे किसी एक को चेक क्लिक कर पाएंगे, एंड अगर आपने चेक बॉक्स कंट्रोल लिया तो आप मोर देन वन को भी कर सकते हैं। So students, first is false. Second is controls can be replaced on the form. Yes students, controls जो है आपके वो आपके रिप्लेस किए सकते हैं, ये आपका ट्रू है। फिर थर्ड है for next repeats the statements a fixed number of time. No students, for next जो है आपका वो आपका रिपीट नहीं करता है स्टेटमेंट्स को, वो आपका रन करता है ओनली वंस। जितनी बार आपने उसको कमांड दे रखी होगी वो आपका एक फिक्स्ड नंबर ऑफ टाइम्स ही करेगा, तो ये भी आपका ट्रू है। फोर्थ है a code is written in between private sub and end sub statement. जी हाँ स्टूडेंट्स, जो आपका एक कोड होता है वो private sub and end sub statement के बीच में लिखा जाता है। फिर है fifth, if then else execute the statement based on condition. बिल्कुल स्टूडेंट, जो आपका इफ देन एल्स है वो स्टेटमेंट रन कराता है बेस्ड ऑन कंडीशन, जो कंडीशन उसमें लगी हुई होगी। तो ये था आपका, इसमें दो चीज़ें मैंने कंप्लीट करा दी। अब देखते हैं students, explain event driven programming. Event driven programming से मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, आपने कोई चीज़ परफॉर्म की अपने कंप्यूटर पे, लाइक आप जब भी अपना कंप्यूटर ओपन करते हैं एंड उसमें डेस्कटॉप पे किसी आइकन पे डबल क्लिक करते हैं, जैसे आप इंटरनेट एक्सप्लोरर चलाना चाहते हैं या क्रोम चलाना चाहते हैं, तो आप उसमें जब पहली बार क्लिक करते हैं तो एक स्क्वायर से देखा होगा उस आइकन के चारों ओर एक शेडिंग बन जाती है, लाइट शेडिंग, जिसमें आप देख पाते हैं कि आपने वहाँ पे क्लिक कर रखा है। बट स्टूडेंट्स यही चीज़ें आप, इसी को हम कहते हैं इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग। जब आपने उस पर डबल क्लिक किया तो वो आपका रन करने लगा एंड सिंगल क्लिक पे वो आपका अलग चीज़ शो करता है। तो किस तरह का इवेंट आपने परफॉर्म किया, जो आपने क्लिक किया उस पर एक सिंगल क्लिक किया, वो आपका एक इवेंट था। जब आपने उस इवेंट को परफॉर्म किया अपने हाथ से, तब आपका नेक्स्ट इवेंट कंप्यूटर ने शो किया। अगर आपने डबल क्लिक किया तो उसको रन कर देगा, एंड अगर आपने एक इवेंट किया जिसमें आपने सिर्फ एक बार क्लिक किया तो आपको वो सिर्फ शो कर देगा। तो ये होती है आपकी event driven programming. Event driven programming का मतलब होता है programs and the files are executed once the event has been performed by the user. जब कोई इवेंट परफॉर्म करता है यूज़र, देन उसके अकॉर्डिंग जो रिस्पॉन्स आता है कंप्यूटर का, इसे हम लोग कहते हैं event driven programming language programming. And event driven programming language से क्या है, जो विजुअल बेसिक है वो आपकी इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। क्यों है स्टूडेंट्स? तो विजुअल बेसिक में सारे के सारे इवेंट्स आपके एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव पे होते हैं, वो आपके इंटर इनपुट लेते हैं यूज़र से, एंड बिना उस इवेंट के आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वर्क नहीं करेगी। What do you understand by I D E? I D E जो होता है स्टूडेंट्स, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट होता है। इसका यूज़ किया जाता है आपके सॉफ्टवेयर्स को क्रिएट करने के लिए। तो आप इतना ही लिख दीजिएगा स्टूडेंट्स। आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। थैंक यू। कल नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे एंड आपका वर्क कंप्लीट करा देंगे। आज के लिए थैंक यू।